17 नए केसेस आज Kashmir घाटी से देखने को मिले हैं। 17 नए केसेस आज जम्मू Kashmir में Kashmir घाटी से आए हैं। मैं आपको बता दूं, इनमें से 12 जो है वो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं और ये 12 की 12 प्रेग्नेंट लेडीज़ जो हैं वो अनंतनाग की हैं। 14 लोग जो हैं वो आज अनंतनाग से पॉजिटिव आए हैं, जिनमें से 12 जो हैं वो ये प्रेग्नेंट महिलाएं हैं। वहीं मैं आपको बता दूं कि 3 जो हैं वो कुलगाम के भी शख्स जो हैं वो भी पॉजिटिव आज आए हैं। तो कुल मिलाकर 17 टोटल केसेस आज पॉजिटिव आए हैं Kashmir घाटी से, जिनमें से दोबारा से एक बार आपको बता दूं कि 12 जो है वो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं। हालांकि होना ये चाहिए था कि प्रेग्नेंट लेडीज़ जो भी हैं इस वक्त उनकी खास जो है वो ध्यान रखा जाए फ़िलहाल, क्योंकि ये ऐसा दौर है जहाँ पर इन्फेक्शन जो है वो बड़ी जल्दी कैच कर सकता है। तो उसके चलते जो है वो प्रेग्नेंट महिलाएं जो भी आती हैं उनका ट्रीटमेंट जो है वो बड़ी अच्छे तरीके से होना चाहिए। पहले भी अनंतनाग से जो है वो आपने देखा कि पहले भी केसेस जो हैं वो अनंतनाग से आए, जो महिलाओं की मौत भी हुई क्योंकि उनकी या तो केयर नहीं की गई या तो जो अस्पताल प्रशासन है उनकी तरफ से ढील बरती गई। सांबा में भी एक केस देखने को मिला, यहाँ पर एक एक लेडी थी जो कि प्रेग्नेंट लेडी है, उसके जो गायनकोलॉजिस्ट थे और जो उसके जो एक और उसके साथ सर्जन थे जिसके कांटेक्ट में भी वो लेडी आई थी, उनका भी सैंपल उस वक्त नहीं लिया गया था जब वो सैंपल खुद, जब वो डिक्लेयर खुद कर रहे थे कि हम इस लेडी के सर्जन हैं और हम इस लेडी के साथ हमने, इस लेडी के कॉन्टैक्ट में हम आए हैं, उसकी गायनकोलॉजिस्ट ने भी बोला, सर्जन ने भी बोला, तो तब भी उनका कॉन्टैक्ट जो सैंपल था उस वक्त जो है वो नहीं लिया गया था। तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त 12 आज जो हैं वो प्रेग्नेंट लेडीज़ अनंतनाग से पॉजिटिव आई हैं कोरोना वायरस के लिए। वहीं मैं आपको बता दूं कि स्किम्स में भी आज 11 जो है वो रिकवरीज देखने को मिली, तो एक अच्छी खबर है। स्किम्स बेमीना में आज 11 रिकवरीज हुई हैं, 11 लोग जो है वो डिस्चार्ज हो गए हैं, जिनमें से 7 जो हैं वो बडगाम से बताए जा रहे हैं कि 7 लोग जो हैं वो बडगाम से डिस्चार्ज हुए हैं, बडगाम के रहने वाले हैं, चरारे शरीफ के रहने वाले हैं, 7 लोग वहाँ से डिस्चार्ज हुए हैं। 3 लोग जो हैं वो बांडीपुरा के रहने वाले हैं, नई दिखाई के, वो लोग भी जो है वो डिस्चार्ज हुए हैं आज स्किम्स बेमीना से। वहीं एक शख्स जो है वो मांजिमपुरा, मांजिमपुरा एक इलाका है जो कि शोपियां का इलाका है, वहाँ से जो पहले पॉजिटिव आए थे, उसके बाद जब उनका रिपीटेड टेस्ट जो नेगेटिव आया, उसके बाद रिकवर होने के बाद अब उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है। तो एक अच्छी खबर है Kashmir घाटी से कि आज अभी तक की 11 रिकवरीज हुई हैं और हो सकता है कि शाम को और रिकवरीज की भी खबर जो है वो सामने आए। हो सकता है कि और खब, और भी रिकवरीज हैं जो हैं वो भी आज देखने को मिले, चाहे वो जम्मू से हो या फिर Kashmir से। लेकिन फिलहाल 11 रिकवरीज ही अभी तक जो है डिटेल्स जो मेरे पास पहुंची है उसकी सिर्फ 11 रिकवरीज ही अभी Kashmir घाटी से हुई हैं स्किम्स बेमीना से। वहीं आज 17 केसेस जो हैं वो भी आए हैं। एक बार फिर से जो भी लाइव पर जुड़े हैं उनको दोबारा से बता दूं, कि ये जो 17 केसेस हैं, इनमें से 14 केसेस जो हैं वो अनंतनाग के हैं। अनंतनाग के अलग अलग ज़िलों के, ये जो अलग अलग इलाकों के जो हैं वो केसेस हैं। 14 जो हैं वो अनंतनाग के केसेस हैं, उनमें से 12 जो हैं वो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं। तो उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि तीन जो हैं वो केस कुलगाम के हैं। तो आप देख सकते हैं कि अनंतनाग के केसेस जो हैं वो भी धीरे धीरे बढ़ने शुरू हो गए हैं। हालांकि बांडीपुरा जो था, जैसे कि कल भी हमने देखने को मिला कि बांडीपुरा से कल सिर्फ एक ही केस जो था वो आया था। हालांकि बांडीपुरा वो डिस्ट्रिक्ट था जहां पर सबसे ज़्यादा, सबसे पहले केसेस जो थे वो सबसे ज़्यादा केसेस थे, लेकिन कल बांडीपुरा से एक ही केस देखने को मिला। नदीहाल इलाके का एक 22 साल की लड़की थी जिसकी ट्रैवल हिस्ट्री दिल्ली की बताई जा रही थी। हालांकि जम्मू से भी कल, जम्मू डिस्ट्रिक्ट से भी कल एक ही केस जो है वो देखने को मिला था। जम्मू डिस्ट्रिक्ट का भी कल एक ही केस आया था, लेकिन कल सबसे ज़्यादा केस कुलगाम के आए हैं। तो अब कुलगाम जो है वो धीरे धीरे, जिस तरीके से अनंतनाग में भी केसेस जो हैं वो ज़्यादा ज़्यादा होते गए थे, उसी तरीके से अब कुलगाम में भी केसेस जो हैं उनकी भी संख्या ज़्यादा होती जा रही है। तो ओवरऑल मैं आपको बता दूं कि इस वक्त पहले 1048 केसेस थे कल तक, क्योंकि कल 65 केसेस जो हैं वो एक साथ ही आए। वहीं मैं आपको बता दूं कि आज ये 17 केसेस आने के बाद अब कुल मिलाकर टोटल 1065 केसेस जो हैं वो टोटल हो चुके हैं जम्मू Kashmir के, जिनमें से रिकवर जो है वो 513 लोगों ने कर लिया है। रिकवरी रेट भी बहुत ही बेहतरीन है, अभी तक तो बेहतरीन है, आगे भी यही उम्मीद है कि जल्दी से जल्दी वो रिकवर हो जाएं। तो 541 के करीब जो हैं वो अभी भी एक्टिव हैं। ये 17 मिलाकर 541, 541 लोग जो हैं वो अभी भी इन्फेक्टेड हैं, अभी भी कोरोना वायरस की जो ये बीमारी है वो उनको अभी भी है और उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द वो लोग भी रिकवर हो जाएंगे। हालांकि 11 मौतें जो हैं वो जम्मू Kashmir में हो चुकी हैं। साथ ही में एक बार फिर से मैं आपको रिपीट करके बता दूं कि कल तो 65 केसेस आए थे, लेकिन आज 17 केसेस जो हैं वो अभी तक Kashmir घाटी से देखने को मिल रहे हैं। फिलहाल जम्मू से अभी तक ऐसा कोई केस जो है सुबह से लेके अभी तक देखने को नहीं मिला है, लेकिन Kashmir घाटी से 17 केसेस आए हैं, जिनमें से 14 अनंतनाग के हैं और ये 14 में से भी 12 जो केसेस हैं वो प्रेग्नेंट लेडीज़ के बताए जा रहे हैं कि सारी 12 जो हैं वो औरतें हैं, प्रेग्नेंट महिलाएं हैं। उसके बाद तीन केसेस जो है वो आज कुलगाम से आए हैं। कुलगाम से मैंने आपको बताया कि आज तीन केसेस आए हैं, कल कुलगाम से 25 केसेस एक ही दिन में आए थे। तो फिलहाल टोटल जो है वो 1065 हो चुका है। और इस कोरोना वायरस की अपडेट से फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त और फिर देखते रहे आप thestraightline न्यूज़।